Welcome back to my YouTube channel paper hacker. आज हम एक नए क्वेश्चन के साथ आपके सामने उपस्थित हैं। तो क्वेश्चन नंबर आपका सेकंड है, जो कि आपका शॉर्ट आंसर टाइप क्वेश्चन है, ठीक है, जिसे लघु उत्तरीय प्रश्न कहते हैं। शॉर्ट आंसर टाइप क्वेश्चन है आपका, ठीक है, शॉर्ट आंसर टाइप और आपका क्या हो जाएगा, क्वेश्चन हो जाएगा, ठीक है, जो कि आपका यूनिट वन है, ठीक है। और जितने भी आपके लॉन्ग आंसर टाइप क्वेश्चन है वो हमने सभी को एक एक करके डिस्कस कर लिया। अब हम पढ़ रहे हैं आपका शॉर्ट आंसर टाइप क्वेश्चन, ठीक है। तो शॉर्ट आंसर टाइप क्वेश्चन का आपका सेकंड क्वेश्चन है, कह रहा है पॉलीसैकेराइड, ठीक है, पॉलीसैकेराइड पर संक्षिप्त नोट लिखना है, यानी कि पॉलीसैकेराइड के बारे में आपको लिखना है कि पॉलीसैकेराइड्स आपके क्या होते हैं और ये कितने तरह के होते हैं, बस इतना बताना है और आपका क्वेश्चन यहाँ पर कंप्लीट हो जाएगा, ठीक है। तो जो पॉलीसैकेराइड होते हैं, जैसे कि हमने लॉन्ग आंसर में पढ़ा था कि जो आपके पॉलीसैकेराइड्स होते हैं वो आपके मोनोसैकेराइड से ही बनते हैं, ठीक है, किससे बनते हैं, मोनोसैकेराइड्स के से ही बनते हैं, ठीक है, या मोनोसैकेराइड्स की एक लंबी श्रृंखला ही क्या कहलाती है आपकी, पॉलीसैकेराइड कहलाती है, ठीक है। चलिए देखते हैं पॉलीसैकेराइड, ठीक है। पॉलीसैकेराइड ये जटिल शर्कराएं हैं, कैसी हैं आपके, कॉम्प्लेक्स शुगर हैं जो मोनोसैकेराइड के अनेक अणुओं के संघनन से बनती हैं, यानी कि जो आपके मोनोसैकेराइड हैं ये कैसे हैं, कॉम्प्लेक्स शुगर हैं। बनते कब हैं ये आपके मोनोसैकेराइड्स के बहुत सारे अणु जब कंडेंस्ड करते हैं या संघनन हो संघनित होते हैं तब जाके आपका क्या बनता है, पॉलीसैकेराइड बनता है, ठीक है। क्या बनता है आपका, पॉलीसैकेराइड बनता है। और कह रहा है इसके फलस्वरूप जल के उतने ही अणु बाहर निकलते हैं जितने मोनोसैकेराइड के अणु संघनित होते हैं। मान लो अगर आपने दो मोनोसैकेराइड के अणु जोड़े, मान लो ये क्या है, एमएस मोनोसैकेराइड प्लस ये भी क्या है आपका एमएस मोनोसैकेराइड, ठीक है। तो इसमें क्या होगा, कह रहा है उतने ही जल के अणुओं जल के अणु बाहर निकलते हैं, ठीक है, जितने आपके मोनोसैकेराइड के अणु संघनित होते हैं। तो दो अगर आपके मोनोसैकेराइड के अणु मिल रहे हैं तो यहाँ पर क्या होगा, दो ही आपके एच टू ओ यहाँ पर बाहर निकल जाएंगे, ठीक है। कहने का तात्पर्य यही है। कह रहा है स्टार्च, ठीक है, स्टार्च या मांड, सेलुलोज तथा ग्लाइकोजन पॉलीसैकेराइड शर्कराओं के उदाहरण हैं। तो ये सभी क्या है आपके पॉलीसैकेराइड है, ठीक है। क्या है, स्टार्च, मंड और आपका सेलुलोज, ग्लाइकॉन, ग्लाइकोजन, ठीक है, ये क्या है, पॉलीसैकेराइड। कह रहा मांड व ग्लाइकोजन क्रमशः पादप व प्राणी कोशिकाओं में पाए जाते हैं, यानी कि जो आपका मांड है, मांड आपका कहाँ पाया जाएगा अभी, पादप कोशिकाओं में, और ग्लाइकोजन आपका कहाँ पाया जाता है, प्राणी कोशिका में, ठीक है। मांड पादप कोशिका में, ग्लाइकोजन आपका प्राणी कोशिका में, ठीक है, पाए जाते हैं। जबकि सेलुलोज का पाया जाना पादपों का विशिष्ट गुण होता है, मतलब सेलुलोज आपका पादपों में ही पाया जाता है। इन्हें पुनः निम्न टाइप्स में बांटा गया है या दोबारा से इसको निम्न प्रकार में बांटा गया है, ठीक है। वो कौन कौन से प्रकार हैं एक एक करके हम डिस्कस करेंगे। तो सबसे पहला क्या है आपका, नंबर ए कह रहा है संयोजन के आधार पर। किसके आधार पर? संयोजन के आधार पर है, कॉम्बिनेशन के आधार पर क्या होगा? नंबर एक होमोपॉलीसेकेराइड। क्या होगा भाई? होमोपॉलीसेकेराइड। किसके आधार पर? संयोजन या कॉम्बिनेशन के आधार पर बात करें होमोपॉलीसैकेराइड्स की, तो कह रहा है ये एक ही प्रकार की एक लकी इकाइयों के बहुलीकरण से बनते हैं। एक लकी इकाइयां यानी कि मोनोमर यूनिट से। किससे बनते हैं ये? ये आपके बनते हैं मोनोमर, ठीक है। कौन सी? मोनोमर यूनिट, ठीक है। यानी कि एक ही प्रकार की इकाइयों को जब आप जोड़ते रहेंगे जोड़ते रहेंगे तो क्या बनेगा? जो आपका बहुलक बनेगा उसी को हम क्या कहेंगे? होमोपॉलीसेकेराइड। मतलब जितनी भी यूनिट्स होंगी इसमें, जितनी इकाइयां होंगी वो कैसी होंगी? एक ही प्रकार के सैकेराइड, एक ही प्रकार के सैकेराइड की होंगी, ठीक है। ये सभी ग्लूकोज के बहुलीकरण से बनते हैं। मतलब किससे बनते हैं? ग्लूकोज के बहुलीकरण। जब हम ग्लूकोज की यूनिट्स को एक एक करके जोड़ते रहते हैं जोड़ते रहते हैं तो जो एक आपका उच्च अणुभार वाला या लंबी श्रृंखला वाला जो आपका यौगिक बनता है वही क्या कहलाता है? आपका होमोपॉलीसेकेराइड कहलाता है, ठीक है। और जिस बंध द्वारा ये आपस में जुड़ते जाते हैं उसे हम क्या कहते हैं? ग्लाइकोसिडिक बॉन्ड कहते हैं। कह रहा है ग्लूकोज के बहुलीकरण से ग्लाइकोजन, मांड एवं सेलुलोज बनते हैं। इनसे क्या बनेगा आपका? ग्लाइकोजन बनेगा, मांड बनेगा और क्या बनेगा? सेलुलोज बनेगा, ठीक है। तो ये सभी कैसे होते हैं आपके? होमोपॉलीसेकेराइड। क्या है? होमोपॉलीसेकेराइड। क्या? ग्लाइकोजन, मांड एवं सेलुलोज। याद रखना है होमोपॉलीसेकेराइड को, ठीक है। क्या? ग्लाइकोजन, मांड और सेलुलोज, ठीक है। तो ये बनते हैं आपके किससे? ग्लूकोज के बहुलीकरण से, ठीक है। नेक्स्ट हेट्रोपॉलीसेकेराइड। क्या होगा आपका दूसरा? दूसरा होगा आपका हेट्रोपॉलीसेकेराइड, ठीक है। तो हेट्रोपॉलीसेकेराइड क्या होते हैं? ये दो या दो से अधिक प्रकार के मोनोसैकेराइड अणुओं के बहुलीकरण से बनते हैं। इसमें क्या होगा, जो आपका हेट्रोपॉलीसेकेराइड होता है इसमें जो आपका मोनोसैकेराइड होते हैं, ठीक है, कैसे होते हैं? जो आपके मोनोसैकेराइड होते हैं, जो आपके मोनोसैकेराइड होते हैं वो कैसे होंगे? अलग अलग तरह के होंगे, ठीक है। कैसे होंगे? अलग अलग तरह के होंगे, ठीक है। दोनों आपके सेम नहीं होंगे। अभी हमने क्या पढ़ा था ऊपर? होमोसैकेराइड। इसमें क्या था? होमोपॉलीसेकेराइड में क्या था भाई? ग्लूकोज ही था, ठीक है, या आपका प्रॉपर फ्रुक्टोज ही रहेगा। लेकिन यहाँ पर क्या होगा, यहाँ पर दोनों आपके कैसे रहेंगे? अलग अलग रहेंगे। जैसे मान लो एक क्या ले लिया आपने, एक ले लिया आपने ग्लूकोज, दूसरा ले लिया आपने फ्रक्टोज, ठीक है। तो इन दोनों से जो आपका बनेगा वो कैसा हो जाएगा? आपका हेट्रोपॉलीसेकेराइड हो जाएगा, ठीक है, इस तरह से। तो ये ये क्या से होते हैं आपके? म्यूकोपॉलीसैकेराइड्स, ठीक है। ये म्यूकोपॉलीसैकेराइड, ग्लाइकोप्रोटीन्स, काइटिन, अगार, पेक्टिन आदि होते हैं, ठीक है। तो ये सभी क्या होते हैं जो आपके होमो हेटेरोपॉलीसैकेराइड, एग्जाम्पल क्या है म्यूकोपॉलीसैकेराइड, कॉमा आपका क्या हो जाएगा ग्लाइकोप्रोटीन्स, काइटिन, अगार और पेक्टिन इत्यादि क्या है आपके हेटेरोपॉलीसैकेराइड के एग्जाम्पल्स हैं, ठीक है। एग्जाम्पल्स आपको अच्छे से याद रखने हैं, ठीक है। इस तरह इनसे आपके ऑब्जेक्टिव भी पूछे जाते हैं। ये जीवों को बाह्य कोशिकीय अवलंबन प्रदान करते हैं, ठीक है। जीवों का जो बाह्य कोशिकीय अवलंबन बना होता है या उनका कंकाल बना, बाह्य कोशिकीय जो संरचना होती है वो किसके बनी होती है, इन्हीं से बनी होती है, ठीक है, हेटेरोपॉलीसैकेराइड से बनी होती है। दूसरा आपका है कार्यों के आधार पर, ठीक है। अभी था संयोजन के आधार पर, अब हम बात करेंगे कार्यों के आधार पर, on the basis of work, ठीक है। तो फर्स्ट क्या हो जाएगा, स्टार्च या मांड, ठीक है। इसका कार्य क्या होगा, तो स्टार्च या मांड यह दो दीर्घ बहुलक, ठीक है, अणुओं का मिश्रण है। किसका मिश्रण है, दीर्घ बहुलक अणुओं का मिश्रण है, यानी कि बड़े बड़े बहुलक होंगे जो आपके छोटे छोटे अणुओं से मिलकर एक बड़ा अणु बनेगा। उन दोनों को, उन अणुओं को अगर दो बड़े बड़े अणुओं को आपस में जोड़ दोगे तब जाके आपका क्या बनेगा, स्टार्च बनेगा, ठीक है। ये आपका आलू हो गया, अनाज व अन्य कई पौधों में कणों के रूप में पाया जाता है, ठीक है। कैसे, जैसे आपका आलू हो गया और अनाज व अन्य कई पौधों में कणों के रूप में जो है ये देखने को मिलता है, किंतु प्राणियों में इसका कोई महत्व नहीं है, ठीक है। किसका, स्टार्च या मांड का, ठीक है। किसमें, प्राणियों में इसका कोई ज़्यादा विशेष महत्व नहीं है। दूसरा है आपका ग्लाइकोजन। क्या है आपका ग्लाइकोजन, यह प्राणियों के शरीर में संचित भोजन के रूप में पाया जाता है, ठीक है। किसमें, प्राणियों में जो भोजन स्टोर होता है वो वो किसके रूप में होता है आपका, वो आपका ग्लाइकोजन के रूप में ही स्टोर होता है, ठीक है। तो यहाँ से आपका ऑब्जेक्टिव बन सकता है कि प्राणियों में संचित भोजन किस रूप में पाया जाता है, तो किस रूप में बताना है भाई, ग्लाइकोजन में, ठीक है। जो प्राणियों में आपका संचित भोजन होता है वो ग्लाइकोजन के रूप में पाया जाता है, ठीक है, इंपॉर्टेंट है। यह ग्लूकोज के अनेक अणुओं का बहुलक है, मीन्स ग्लूकोज के अणुओं का क्या है ये बहुलक, कौन, ग्लाइकोजन। ग्लूकोज के अणु जब आपस में जुड़ते जाएंगे जुड़ते जाएंगे तो एक बहुत बड़ा अणु बन जाएगा, वही होगा बहुलक। और संचित ऊर्जा का अति महत्वपूर्ण भंडार है कौन सा, ग्लाइकोजन। यदि यह सभी ऊतकों व अंगों में पाया जाता है, बॉडी के सभी अंगों में पाया जाता है, ठीक है, कहने का मतलब यह है। किंतु मुख्य रूप से यह पेशी तंतुओं व यकृत कोशिकाओं में ही संचित रहता। मोस्टली कहाँ रहता है, मोस्टली आपका जो पेशी तंतु होते हैं, ठीक है, पेशी तंतु होते हैं उनमें और आपका यकृत की कोशिकाओं में ही स्टोर रहता है। यह पानी में कैसा होता है, भी पानी में घुलनशील होता है। कौन आपका, ग्लाइकोजन, ठीक है, याद रखना है, ग्लाइकोजन पानी में घुलनशील है कि नहीं है, तो क्या लिखना है, ठीक है, पानी में कैसा है, घुलनशील है, ठीक है।
किंतु द्रव्य, जीव द्रव्य में यह कोलाइड अवस्था में रहता है। किसमें रहता है? कोलाइडल फॉर्म में रहता है। किसमें? जीव द्रव्य में या साइटोप्लाज्म में, ठीक है। थर्ड आपका क्या हो जाएगा? सेलुलोज। क्या हो जाएगा? सेलुलोज। तो यह सैकड़ों मोनोसैकेराइड अणुओं का बना होता है। मतलब सेलुलोज में क्या हो गया अभी? सेलुलोज सैकड़ों, ठीक है, सेलुलोज सैकड़ों किसका बना होता है? मोनोसैकेराइड अणुओं का बना होता है। इसमें सैकड़ों मोनोसैकेराइड अणु आपको मिल जाएंगे। कह रहा है इसका प्राणियों में कोई महत्व नहीं है। भाई इसका भी हम प्राणियों के लिए कोई ज़्यादा विशेष महत्व नहीं है, लेकिन किंतु क्या है, ट्यूनिकेट प्राणियों की भित्ति सेलुलोज की बनी होती है, ठीक है। जो आपके ट्यूनिकेट प्राणी होते हैं इनकी जो भित्ति है, ठीक है, वो किसकी बनी होती है? सेलुलोज की बनी होती है। यह कोशिका भित्ति के निर्माण में भाग लेता है। इसके अलावा कोशिकीय कंकाल में भी इसका महत्वपूर्ण योगदान रहता है। यानी कि जो आपका कोशिकीय कंकाल होता है, ठीक है, क्या होता है? कोशिकीय कंकाल है, स्केलेटल होता है, उसको भी बनाने में इसका महत्वपूर्ण योगदान रहता है। फोर्थ आपका है काइटिन। क्या है? काइटिन। यह भी एक प्रकार का पॉलीसैकेराइड है। कैसा है? पॉलीसैकेराइड है, जो कीटों व कीटों व क्रस्टेशियंस का बाह्य कंकाल बनाती है, ठीक है। तो पूछा जाता है कि कीटों का कंकाल किसका बना होता है, तो भी किसका बना होता है? काइटिन का। किसका? काइटिन का बना होता है, ठीक है, याद रहना। तो इस तरह से यहाँ पर आपका जो शॉर्ट आंसर टाइप क्वेश्चन था दूसरा, जिसमें पूछा गया था कि पॉलीसैकेराइड पर संक्षिप्त नोट लिखना है, क्या करना है भाई? पॉलीसैकेराइड को बताना है क्या होते हैं, ठीक है। तो इस तरह से पॉलीसैकेराइड पे हमने क्या करा, अभी संक्षिप्त नोट को पढ़ा है, समझा है, ठीक है, डिस्कस किया है। तो इसको अच्छे से क्या कर लेना, आपने याद कर लेना, ठीक है। शॉर्ट आंसर में आपसे पूछा जा सकता है। पॉलीसैकेराइड एक आपका अच्छा क्वेश्चन है, ठीक है। तब तक के लिए धन्यवाद, मिलते हैं अगले वीडियो में, बन रहिए हमारे साथ। Thanks for watching and share the video.